अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपकी नर्दबान उर्दू का काम करेंगे। नर्दबान उर्दू का आज हम करेंगे सफ़ा नंबर चौहत्तर और पिछहत्तर। सफ़ा नंबर चौहत्तर और पिछहत्तर पर हमारे पास है मुख्तलिफ़ जुमलों को मिलाना, यानी हमारे पास कुछ हरूफ हैं जिनको हमने दो जुमलों को एक जुमले में तब्दील करते हुए उन हरूफ का इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आपके पास जो हरूफ हैं वो हैं लेकिन, के, मगर, तो और क्योंकि। दो दो जुमले यहाँ पर दिए गए हैं और आपने उसको एक जुमले में तब्दील करना है। जैसे कि है, उसने कहा मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया है। और अब आपने इसमें देखना है कि ऊपर जो दिए गए हरूफ हैं उनमें से कौन सा जो है लफ्ज़ यहाँ पर मुनासिब रहेगा जो इन दो जुमलों को एक में तब्दील कर दे। जी, यहाँ पर आएगा उसने कहा कि मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया है। दूसरा देखें, वहाँ कुछ सुनाई नहीं देता था, वहाँ बहुत ज़्यादा शोर था। यहाँ पर क्या आएगा? जी, वहाँ कुछ सुनाई नहीं देता था क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा शोर था। इसी तरह आगे देखें, उसने बहुत मेहनत की, वो कामयाब ना हो सका। उसने बहुत मेहनत की मगर वो कामयाब ना हो सका। हामिद आ गया है लेकिन अकरम नहीं आया है। तुम अव्वल आते तो इनाम पाते। तो यहाँ तुम को हम ख़त्म कर देंगे और तो लगा के एक जुमले में तब्दील कर देंगे। तुम अव्वल आते तो इनाम पाते। आगे देखें, यहाँ पर भी जो हरूफ दिए गए हैं या अल्फाज कह लें वो पहले वालों से मुख्तलिफ़ हैं। जो, जिसे, जिसने, जूं ही और या, इन अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए आपने इन दो दो जुमलों को एक जुमले में तब्दील करना है। पिछले जो हमारे जुमले थे उनमें आपने देखा कि उन दो जुमलों के दरमियान में हमने उन हरूफ का, उन अल्फाज का इस्तेमाल करके उन्हें एक जुमले में तब्दील किया था। यहाँ थोड़ा सा मुख्तलिफ होगा। देखते हैं, खुदा चाहता है उसे बख्श देता है। अब यहाँ पर हम लिखेंगे जिसे खुदा चाहता है उसे बख्श देता है, बीच में से ख़त्मा ख़त्म हो जाएगा। उस्ताद ने कमरे में कदम रखा, लड़के खामोश हो गए। अब यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? जूं ही उस्ताद ने कमरे में कदम रखा, लड़के खामोश हो गए। बीच में से ख़त्मा हट जाएगा और शुरू में हम जूं ही का इस्तेमाल करेंगे। तीसरे में अल्लाह रखे उसे कौन चखे। जी, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। क्या तुम यहाँ रहना चाहते हो या जाना चाहते हो। या लगा के क्या और तुमको हम दोबारा नहीं लिखेंगे, यानी उसको रिपीट नहीं करना। जिसने मेहनत की कामयाब हो गया। और आखिर में मेहनत करता है फल पाता है, इसको भी आपने ऊपर दिए गए लफ्ज़ में से जो मुनासिब हो उससे जोड़कर एक जुमला एक जुमले में तब्दील करना है।
फिर हमारे पास आ जाता है मुनासिब हरफ रब्त की मदद से जुमले मुकम्मल करें। इन्हें अल्फाज भी कह सकते हैं और हरफ रब्त भी कहलाते हैं। रब्त यानी जो ताल्लुक़ को जोड़े। यहाँ पर जो आपके पास हरफ रब्त दिए गए हैं वो हैं लेकिन, के, अगर, मगर, तो, क्योंकि, चूँकि, जो, लिहाजा, जो कुछ, जिसने, जिसे, जूं ही, या। वो एक छोटा सा लड़का था लेकिन यतीम था। उसने बताया कि वहाँ एक झील है। उसने दौड़ तो खूब लगाई मगर पहुँच ना सका। वो ज़िम्मेदार था क्योंकि वो सबसे बड़ा था। सारा तो चली गई थी मगर सलीम नहीं गया था। बादल छा जाते हैं तो बारिश होती है। मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, लिहाजा तुम खाना खा लेना। इसी तरह आप बाकी भी मुकम्मल करते जाएंगे और ध्यान से ऊपर के हरफ रब्त जो आपको दिए हैं आपने सिर्फ उन्हीं को इस्तेमाल करना है और अपने से कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना। इसी के ही बकिया कुछ यहाँ पर और जुमले हैं। वो बातें तो बहुत करता है जी, लेकिन काम बहुत कम करता है। तुम चले जाओगे तो वो आएगा। जी, इसी तरह आपने इन तमाम खाली जगहों में मुनासिब हरफ रब्त लगाकर इन्हें मुकम्मल करना है और जो आपको वर्कशीट दी जाएगी उसी में आप इन काम इस काम को मुकम्मल करेंगे। Thank you.